Use completing the square to find the roots of the quadratic equation y equals to 4x square plus 40x plus 280. अब हमें कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड का यूज़ करके इस दिए हुए Quadratic equation का रूट्स पता करना है, यानी कि वो x की वैल्यूज़ पता करनी है जिससे ये पूरे एक्सप्रेशन की वैल्यू, इस y की वैल्यू ज़ीरो के बराबर हो जाए। तो जो x इस चीज़ को सेटिस्फाई करेंगे वो इस इक्वेशन के रूट्स कहलाएंगे। यानी कि दूसरे शब्दों में बोला जाए तो ये हमसे इतना बोला जा रहा है कि इस इक्वेशन को हमें यहाँ पे सॉल्व करके बताना है। तो अभी तक हमने जितने भी वीडियोस में देखा, हम पहले इस एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन करते थे, फिर इसे एक Perfect square बनाने का कोशिश करते थे, फिर दोनों साइड स्क्वायर रूट लेके हम एक्स की वैल्यूज़ पता करते थे। इस बार हम थोड़ा सा चेंज करते हैं। हम क्या करते हैं, इस एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन किए बिना ही इसे Perfect square बनाने का कोशिश करेंगे। और ऐसा हम कैसे करेंगे, तो इसके लिए मान लेते हैं कि जब जो भी इसका फैक्टर होगा वो कुछ इस फॉर्म का है। जैसे कि अगर ये Perfect square इसे हमें बनाना है तो ये कुछ ए एक्स प्लस बी, मान लेते हैं कि इसका फैक्टर कुछ इस फॉर्म का है। तो जब हम इसका स्क्वायर करेंगे तो हमें ये एक्सप्रेशन यहाँ पे मिलना चाहिए four x square plus forty x, और कुछ यहाँ पे कांस्टेंट पार्ट भी आएगा जो कि हम आगे पता करेंगे कि वो क्या होगा। फिलहाल हम इस 280 को जो का त्यों रहने देते हैं, उससे छेड़खानी नहीं करते हैं। तो चलिए इससे एक बार एक्सपैंड करके देखते हैं कि ये, ये किस फॉर्म का दिखेगा हमें। तो ये हो जाएगा a x plus b times a x plus b. तो इस ए एक्स को जब हम इस ए एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा ए एक्स का whole square plus a x times b, ये हो जाएगा ए बी एक्स के बराबर। फिर यहाँ पे आ जाएगा बी टाइम्स ए एक्स, यानी कि ये फिर से हो जाएगा a b x plus b times b, यानी कि प्लस बी स्क्वायर ये हो जाएगा। अब ये दोनों तो लाइक टर्म्स हैं तो इनको हम आराम से ऐड कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा ए एक्स का whole square plus two a b x plus b square, ये इस फॉर्म का आ गया। और इसको और इसको हम अगर रिलेट करना चाहें तो ये जो इसका पहला टर्म है यहाँ पे, ये ए एक्स, यहाँ पे पहला टर्म उसका स्क्वायर है। ये जो यहाँ पे है हमारे पास बी, इसका दूसरा टर्म, यहाँ पे ये उसका स्क्वायर है, और ये जो बीच वाला टर्म है वो है टू टाइम्स, इसको अगर हम थोड़ा सा क्लियरली लिख लें तो ये है टू ए बी एक्स, यानी कि two times a x, two times a x, इसको हम साथ में कर लेते हैं, two times a x times b times b. ये इस फॉर्म का हो गया कि पहला जो टर्म है उसका स्क्वायर करिए, फिर उसमें टू टाइम्स पहले वाला टर्म टाइम्स दूसरा वाला टर्म प्लस इस दूसरे वाले टर्म का स्क्वायर, ये इस फॉर्म का है। तो अब हम इस दिए हुए एक्सप्रेशन को सेम इस फॉर्म में कन्वर्ट करने का कोशिश करते हैं।
जैसे कि यहाँ पे अगर हम देखें तो पहला टर्म है हमारा फोर एक्स square. तो फोर एक्स square, फोर होता है टू का square और एक्स तो एक्स square जो है वो एक्स का होल square हो जाएगा। तो फोर एक्स square को हम लिख सकते हैं टू एक्स का होल square, टू एक्स का होल square four x square हो जाएगा। अब आता है प्लस, अब आते हैं इस बीच वाले टर्म पे, तो टू तो है तो टू तो हमें डालना ही पड़ेगा, टू के साथ कोई छेड़खानी नहीं कर सकते हैं, तो टू हमने डाल दिया। फिर ए एक्स, अभी ए एक्स क्या था, ये पहला वाला टर्म जो यहाँ पे आ रहा है, जैसे कि यहाँ पे ए एक्स है उसी का square यहाँ पे हुआ है और ये यहाँ पे आया है और ये फिर यहाँ पे आया है। तो जो भी चीज़ यहाँ पे होगी उसको हम यहाँ पे लिख देते हैं। अब यहाँ पे है टू एक्स का square, तो यहाँ पे हम डाल देंगे टाइम्स टू एक्स। अब इसके बाद है बी, बी है यहाँ पे, ये बी यहाँ पे है, ये सेम बी यहाँ पे आया हुआ है जिसका square है और वही बी हमने यहाँ पे यूज़ किया है। इस टर्म की यहाँ पे वैल्यू है फोर्टी एक्स, तो टू टाइम्स टू एक्स होता है फोर एक्स। अगर हम इसको टेन से और मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको अगर हम टेन से और मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारा फोर्टी एक्स हो जाएगा और ये टेन हमारा बी का काम भी कर देगा, हमारा बी का वैल्यू भी यहाँ पे मिल जाएगी। तो ये इस फॉर्म का भी हो गया, ये हमारा हो गया ये ए एक्स, ये होगा बी। तीसरा टर्म होता है बी का square, तो चलिए वो चीज़ हम कर देते हैं, प्लस टेन का square, ये तीसरा टर्म यहाँ पे आ गया। अब ये तो हमने खुद से ऐड कर दिया है एक एक्स्ट्रा टर्म, ये तो इक्वेशन में कहीं था नहीं, तो एक काम करते हैं हम सेम टर्म को यहाँ पे सब्ट्रैक्ट भी कर देते हैं ताकि हमारे इक्वेशन सेम रहे, हम उसमें कुछ उसमें खुद से ऐड या ज़्यादा ऐड या ज़्यादा सब्ट्रैक्ट ना करें। तो इसीलिए हमने जो चीज़ इसमें जोड़ा उतना घटा दिया और ये प्लस टू हंड्रेड एंड एटी तो जो का तो हम वहाँ पे लिख देते हैं प्लस टू हंड्रेड एंड एटी और ये पूरा बराबर है ज़ीरो के। चलिए आइए इसको थोड़ा और आगे सॉल्व कर किया जाए। तो अब ये जो होगा, अब ये जो एक्सप्रेशन हमें यहाँ में मिलेगा वो इस फॉर्म का आ चुका है, अब वो इस फॉर्म में चेंज हो चुका है। तो इसको हम लिख सकते हैं, ये पहले तीन टर्म को यहाँ से उठा के हम लिख सकते हैं, ये हो जाएगा ए एक्स प्लस बी का whole square, A x plus B का होल square, यानी कि टू एक्स प्लस बी है हमारी टेन प्लस टेन, इसका ये होल square हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे है नेगेटिव टेन का square यानी कि नेगेटिव हंड्रेड और plus two hundred and eighty equal to zero. चलिए इसको आगे सॉल्व करते हैं। तो अब हमें यहाँ पे मिल जाएगा टू एक्स प्लस टेन का whole square, two hundred and eighty minus hundred होता है plus one hundred and forty equal to zero. दोनों साइड अब हम वन हंड्रेड एंड फोर्टी सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, यानी कि ये हो जाएगा minus one hundred and forty minus one hundred and forty, तो ये और ये कैंसिल, और हमें यहाँ से मिल जाएगा टू एक्स प्लस टेन का होल स्क्वायर वो आ जाएगा नेगेटिव वन हंड्रेड एंड फोर्टी के बराबर। अब इसको आगे सॉल्व करने के लिए हम लोग दोनों साइड square रूट ले लेंगे, इधर पॉजिटिव और नेगेटिव square रूट, तो हमें फिर यहाँ पे मिल जाएगा टू एक्स प्लस टेन जो है वो हो जाएगा प्लस और minus square root of negative one hundred and forty. लेकिन एक मिनट, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि square रूट जब हम भी जब भी हम लेते हैं वो हमेशा एक नॉन नेगेटिव क्वांटिटी का होता है, वो या तो ज़ीरो हो या तो पॉजिटिव क्वांटिटी हो। लेकिन यहाँ तो एक नेगेटिव क्वांटिटी आ रहा है, तो इसका तो square रूट तो हम ले ही नहीं पाएंगे। और अगर हम इस वाले इक्वेशन में भी देखें तो ये जो square की वैल्यू होती है वो हमेशा नॉन नेगेटिव होती है, इसकी जो वैल्यू आएगी वो हमेशा नॉन नेगेटिव नॉन नेगेटिव ही होगी। लेकिन ये तो एक नेगेटिव वैल्यू है, तो ये तो कोई कभी भी पॉसिबल नहीं है। x की कोई भी वैल्यू आप रख लें ये तो कभी सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा। तो इसका ये मतलब हुआ कि यहाँ से हमें कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, ऐसा कोई भी x नहीं मिलेगा जो कि इसे सेटिस्फाई कर पाए, यानी कि नो सॉल्यूशन, नो सॉल्यूशन हमें यहाँ से मिला। यानी कि ये जो हमें इक्वेशन दी हुई थी, हमें बोला गया था इसके रूट्स पता करने के लिए, ऐसा कोई x है ही नहीं जो कि इस लेफ्ट हैंड साइड को ज़ीरो के बराबर कर पाए। तो इसलिए हम बोलेंगे नो सॉल्यूशन, इसका कोई सॉल्यूशन है ही नहीं।